हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आपको स्वागत करते हैं नंबर वन classes में। आज हम लोग चर्चा करेंगे multiple choice question applied chemistry का। हाँ, हम लोग महत्वपूर्ण क्वेश्चन को देखेंगे, बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है, हम लोग वही क्वेश्चन को चर्चा करेंगे जो एग्जाम में पूछा है और पूछे जाएंगे, हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे और यूनिट बाय यूनिट चर्चा करेंगे। क्या करेंगे? यूनिट बाय यूनिट चर्चा करेंगे। तो पहला यूनिट में क्या नाम है आपका? Atomic structure and chemical bond. ये यूनिट नंबर आप पढ़े होंगे, इससे आपको थ्योरी में भी क्वेश्चन आएगा। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन किस प्रकार पूछे जाते हैं यूनिट वन से, उसको हम लोग चर्चा करेंगे। तो आपको सबसे पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है, क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? The number of radial nodes for three P orbital is. Option A दिया हुआ वन, ऑप्शन टू दिया हुआ है टू, ऑप्शन थ्री दिया हुआ है थ्री, ऑप्शन फोर दिया है फोर। तो इस प्रकार का आपको ऑप्शन, चार ऑप्शन रहेंगे, ठीक है, और वहाँ ट्रू फॉल्स भी रहते हैं, मिलान के लिए भी रहते हैं। तो अलग-अलग तरीकाओं से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आप सबके लिए तैयार रहना होगा, ठीक है। इस प्रकार इसमें सही आंसर क्या होगा, ठीक है, तो इसमें सही आंसर के लिए आपको रेडियल नोट्स निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, फार्मूला आता है। क्या आता है? फार्मूला आता है। तो आपको फार्मूला आपको आना चाहिए, आपको फार्मूला क्या आना चाहिए? आना चाहिए। तो फार्मूला क्या होता है सर, आपको अंदर क्वेश्चन आता होगा। तो रेडियल नोट्स के लिए फार्मूला आता है N minus L minus one, ठीक है। तो अब यहाँ थ्री पी है, क्या है? थ्री पी है। तो थ्री पी में, थ्री पी में आपको फाइंड करना पड़ेगा कि एन बराबर कितना है, एल बराबर कितना है, तब ना मान डालिएगा, ठीक है। तो एन जो भी यहाँ थ्री रहेगा, जो भी आपको, ठीक है, पी सब सेल के पहले जो भी रहेगा सेल, जिसको प्रिंसिपल क्वांटम नंबर बोलते हैं। यदि टू एल है तो यहाँ क्या हो जाएगा, टू, टू एस है, ठीक है, टू एस है तो यहाँ क्या हो जाएगा, टू जो हो जाएगा प्रिंसिपल क्वांटम नंबर होगा। फोर डी है, ठीक है, फोर डी है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, फोर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। मतलब सबसेल से पहले जो भी अंक रहेगा उसको प्रिंसिपल क्वांटम नंबर आसानी तरीका से पहचान सकते हैं। तो यहाँ थ्री पी है तो थ्री क्या हो जाएगा, ये प्रिंसिपल क्वांटम नंबर हो जाएगा, जिसका एन का वैल्यू हो जाएगा, ठीक है। अब पी, अब पी के लिए मान क्या हो जाएगा, तो आपको लिए आपको याद करना होगा एस पी डी एफ, ठीक है। आपको एस का मान जो होता है जीरो से शुरू होता है, पी का मान होता है वन, डी का मान होता है टू और एफ का मान होता है थ्री। तो यहाँ पी है, क्या है, पी है, तो पी का मान यहाँ क्या आ जाएगा, पी के लिए, ठीक है, एल का मान क्या आ जाएगा, यहाँ थ्री पी दिया हुआ है तो एल का मान क्या हो जाएगा, वन, क्या हो जाएगा, वन, क्या हो जाएगा जी, वन, ठीक है। तो यहाँ फार्मूला में हम लोग बैठा देंगे, क्या करेंगे, फार्मूला में बैठा देंगे, ठीक है, three minus one minus one, ठीक है, थ्री माइनस टू कितना आ जाएगा, वन। वन आंसर है, ऑप्शन में वन है, जी हाँ, पहला ही ऑप्शन में वन है। तो इस प्रकार को आपको सॉल्यूशन करके आपको आंसर को लाना पड़ेगा। तो इसके लिए आप छोटा सा फार्मूला है N minus L minus one, तो आपको ज्ञात हो जाएगा। आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, आगे हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे।
ले लिए। चलिए आगे हम लोग क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं क्या है, क्वेश्चन नंबर टू क्या है, number of angular nodes for four D orbital is. देखिए यहाँ पूछा है एंगुलर नोड्स, ठीक है। प्रीवियस हम लोग अभी जस्ट क्वेश्चन हम लोग देखे थे, क्या देखे थे, रेडियल नोड्स के बारे में देखे थे। रेडियल नोड्स का फार्मूला क्या होता है, N minus N minus L minus one. इसके लिए बहुत ही सिंपल फार्मूला है, एंगुलर नोड्स के लिए तो बहुत ही सिंपल फार्मूला है। एंगुलर नोड्स का फार्मूला होता है बस निकालने के लिए एन एल का वैल्यू, क्या होता है, एल का वैल्यू, एंगुलर नोड्स, ठीक है। एंगुलर नोड्स निकालने के लिए फार्मूला होता है, जस्ट मान होता है किसका जी, एल का, ठीक है। तो यहाँ है फोर डी, तो फोर से कोई मतलब नहीं है, फोर से कोई मतलब नहीं है। अब डी का मान पर पता चलता है, तो एस पी डी एफ, ठीक है। एस का मान जीरो, पी के लिए वन, टू, डी के लिए टू, तो यहाँ, यहाँ इसके लिए कैंसर आंसर जाएगा टू, ऑप्शन टू हो जाएगा। तो दो फार्मूला भी जस्ट पढ़ लिए। ये एंगुलर नोट से क्वेश्चन आता ही आता है भाई साहब, तीन प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पहला रेडियल नोट्स, दूसरा एंगुलर नोट्स, तीसरा क्वेश्चन आपको यहाँ सामने तुरंत आ गया, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन क्या आ गया, तीसरा क्वेश्चन आपके सामने इस प्रकार है, टोटल नंबर ऑफ नोट्स, ठीक है, टोटल नंबर्स ऑफ नोट्स। तो तीसरा, तीन, तीसरा वेराइटी है, तीसरा वेराइटी है किसका, नोट्स है, ठीक है, तीसरा वैरायटी है। पूछा है total number of nodes for four P orbital, तो इसके लिए फार्मूला होता है एन माइनस वन। देखिए एन माइनस एल नहीं कर दीजिएगा, कई बच्चे इसी में गड़बड़ा जाते हैं। एन माइनस वन है, वन माने समझते हैं वन, ठीक है, ए वन, अब समझ में आया। हाँ, तो यहाँ क्या हो जाएगा, एन, एन का वैल्यू क्या हो जाएगा फोर, एन के लिए क्या हो जाएगा, एन का वैल्यू क्या हो जाएगा फोर, और एल, ठीक है, सॉरी एल तो है ही नहीं है इसमें, तो एल से चर्चा नहीं, इसमें पी का चर्चा नहीं है, ठीक है। Total number of orbital, total number of nodes जानने के लिए पी का वैल्यू, सबसेल का वैल्यू से कोई मतलब नहीं, आप पी फोर से मतलब है, एन का मतलब है, ठीक है, एन प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से मतलब है। तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर चार माइनस वन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ चार दिया हुआ है, तो कितना आ जाएगा तीन, तो आंसर क्या आ जाएगा तीन, जो कि तीसरा ऑप्शन में है। तीन क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपको नोट से पूछता ही पूछता ही, हमेशा पूछता है, इस बार पूछ देगा, आपको आसानी हो जाएगा बनाने में। इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए बढ़ें, हाँ जी बढ़ लीजिए। चलो आगे हम लोग देखते हैं, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, the nucleus are, ठीक है, इसमें क्या होता है, न्यूक्लियस में क्या होता है कि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन रहते हैं। इलेक्ट्रॉन तो आप कहना ही नहीं है, इलेक्ट्रॉन हमेशा बाहर होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स हवा हवाई होता है, बहुत ही हल्का होता है, ये बाहर दौड़ते रहता है। तो दो क्वेश्चन गलत, दो ऑप्शन गलत हो जाएगा जहाँ इलेक्ट्रॉन्स खत्म हो। तीसरा इलेक्ट्रॉन जो तीसरा जो है वो सही हो जाएगा, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहते हैं, ये तो, ये तो आपको मालूम होना ही चाहिए। इलेक्ट्रॉन्स हमेशा क्या होता है, बाहर बाहरी कक्षा में हमेशा रहते हैं। यहाँ क्या रहते हैं? यहाँ दो चीज रहते हैं, प्रोटॉन रहते हैं, न्यूट्रॉन रहते हैं। तो नाभिक में क्या क्या रहते हैं? ये दो चीज रहते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। समझ में आई जी? हाँ जी आई। इसको भी आप लिख लीजिए, ऑप्शन नंबर तीन सही हो जाएगा। ठीक है, isotope of deuterium of hydrogen, ठीक है, ये किस प्रकार का क्वेश्चन है जी? इस प्रकार का क्वेश्चन है, ठीक है, यहाँ ध्यान दीजिएगा, इस प्रकार के पांचवा क्वेश्चन जो दिया गया है, ठीक है, तो इसके लिए वन प्रोटॉन नॉन न्यूट्रॉन, इसके लिए ऑप्शन फोर, ऑप्शन फोर, अगर सब क्वेश्चन को समझाएंगे तो टाइम भी नहीं मिलेगा, ऑप्शन फोर हो जाएगा one proton and one neutron. ठीक है, क्वेश्चन आगे देखते हैं, क्वेश्चन हाँ, क्वेश्चन सिक्स दिया हुआ है, the electrons present in the outermost shell are called. जो इलेक्ट्रॉन्स बाहरी कक्षा में, ठीक है, सबसे बाहरी कक्षा में, बाहरी कक्षा में होते हैं, मान लीजिए, ठीक है, बच्चा पार्टी ध्यान से समझने के लिए, ये नाभिक हो गया, ये बाहर ये क्या हो गया, ये चक्कर लगाते हैं इलेक्ट्रॉन्स। तो जो इलेक्ट्रॉन्स बाहरी कक्षा में रहते हैं, आउटर मोस्ट शेल में रहते हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं? उसको हम लोग वैलेंसी इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। क्या कहते हैं? वैलेंसी इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। ठीक है, आपको समझना है इस प्रकार का, आप समझ लीजिएगा तो आपको बहुत ही सरल हो जाएगा। ठीक है, ज़्यादा पढ़ाई से ज़्यादा कोई चीज़ दुनिया में आराम है ही नहीं है। पढ़ाई करना दुनिया में सबसे इजी काम है, इससे आसान इजी काम कोई भी नहीं है। आप ईटा धो लीजिए, आप कोई भी काम कीजिए, पढ़ाई क्या है, आप पंखा है, ठीक है, गर्मी के दिन है, ठंडा का दिन है, आराम से कॉलेज में गए आए, टीचर आपको पढ़ा रहा है, इससे भी ज़्यादा टीचर है, मोबाइल में लिए हैं आप पढ़ रहे हैं, पढ़ना है लिखना है, उसी को लिख देना है, इससे क्या काम है बड़ा। तो पढ़ाई से सस्ता काम, अच्छा काम, आसान काम कोई नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सातवां क्वेश्चन क्या है, the electronics configuration of chlorine. Chlorine का इलेक्ट्रॉनिक्स कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है उसके बारे में पूछ रहा है। ठीक है, तो आपको सत्रह होता है, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना होता है जी, सत्रह। तो सत्रह होता है तो दो आठ दस और दस और सात सत्रह, तो ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा सत्रह। दो पहला होता है कक्षा में, पहला कक्षा में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं कितना बच्चा पार्टी, दो, दूसरा का में आठ, ठीक है, दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और बच गया तो बच गया कितना, सात। तो यही क्वेश्चन पूछा था। ठीक है, कितना आसान क्वेश्चन है। ठीक है, और क्वेश्चन नंबर आठ दिखाई दे रहा है जी, हाँ जी दिखाई दे रहा है, हाँ अब तो दिखाई देना चाहिए। In the alpha scattering experiment few alpha particles rebounced because, ठीक है, कुछ अल्फा पार्टिकल्स, एक क्या है, रदरफोर्ड का मामला था। रदरफोर्ड साहब जब एक सोना की पन्नी पर, ध्यान सुनिएगा, सोना की पन्नी पर बम्बार्ड कर रहे थे क्या, अल्फा पार्टिकल्स, तो कुछ जो हो गया रिटर्न आ गया, बाउंस कर दिया, रिबाउंस हो गया, ठीक है। तो क्यों हो गया भैया, उसके बारे में पूछा गया है। क्यों? क्योंकि positive charge of items very little space, जो आइटम में जो पॉजिटिव चार्ज है उसके अंदर जो हो पॉजिटिव चार्ज है जो कि छोटा सा जगह में लिया हुआ है, तो ऑप्शन बी इसको सही हो गया, ठीक है। इस प्रकार क्वेश्चन आपको आते हैं। तो यही था यूनिट नंबर वन से इतना ही क्वेश्चन आपको दिया गया है। क्वेश्चन जो है यूनिट नंबर टू से है, यहाँ छप गया है गलती से बाय मिस्टेक। अब हम लोग चर्चा करते हैं question number unit number two क्या है, वाटर। यूनिट नंबर टू क्या है, वाटर। तो वाटर से किस प्रकार क्वेश्चन आते हैं? Amount of the oxygen required oxidation for a both biological active and inert oxygen organic matter is called. देखिए ऐसा कौन सा प्रोसेस है जिसमें कार्बनिक और अकार्बनिक को दोनों को घोलते हैं, ठीक है, दोनों को हम लोग क्या करते हैं, ऑक्सीडेशन करते हैं, हम लोग उसको तोड़ते हैं, तो उसको हम लोग करते हैं सीओडी। उसको हम लोग क्या कहते हैं बच्चा पार्टी, सीओडी। अब बीओडी मतलब केवल कार्बन चीज को, कार्बनिक चीज को जो तोड़ते हैं उसको हम लोग बीओडी बोलते हैं, बीओडी बोलते हैं। बीओडी तो अथी क्या होता है, टाइम ज़्यादा लगाता है। बीओडी क्या होता है, टाइम ज़्यादा लगाता है। सीओडी केमिकल की सहायता से होता है। ये अकार्बनिक, कार्बनिक कुछ भी चीज़ को क्या होता है, पानी को कुछ भी चीज़ रहे पानी के अंदर, वो सारा चीज़ को क्या करता है, डिकम्पोज करता है, तोड़ता है। तो दोनों चीज़ के बारे में बायोलॉजिकल है, ठीक है, या डी बायोलॉजिकल हो गया, कार्बनिक या अकार्बनिक को तोड़ता है उसको हम लोग सीओडी कहते हैं। केवल बायोलॉजिकल या कार्बनिक चीज़ को डिकम्पोजिशन करता है, डिकम्पोज करता है, तोड़ता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, बीओडी बोलते हैं। तो ये सीओडी और बीओडी क्या होता है उसके बारे में भी समझ गए। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन इस प्रकार का आपको कुछ आपको थ्योरी में भी डाउट क्लियर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, ठीक है, आपको थोड़ा सा इलेवन में क्या दिया हुआ है, थोड़ा आगे बढ़ जाइए बच्चा पार्टी। हाँ, the hardness that can not be remove by boiling is called. दो प्रकार के हार्डनेस होते हैं। पहला हार्डनेस जो होते हैं टेम्पोररी हार्डनेस बोलते हैं, जो कि हम पानी को बॉयल करेंगे तो पानी वो हार्डनेस खत्म हो जाता है। दूसरी प्रकार की परमानेंट हार्डनेस कहते हैं दूसरी प्रकार के हार्डनेस को। वो बॉइलिंग करने से हार्डनेस उसका जाता ही नहीं जाता है, उसको अलग-अलग और ट्रीटमेंट किया जाता है, lime soda process, iron excess method, अलग-अलग प्रोसेस का प्रोसेस किया जाता है। तो इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, इस क्वेश्चन में पूछा गया है the hardness that can not be remove by boiling. ऐसा हार्डनेस क्या होता है जो बॉइलिंग करने से नहीं हटता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं जी, उसको हम लोग बोलते हैं परमानेंट हार्डनेस।
परमानेंट हार्डनेस। बच्चा पार्टी समझ में आया? जी हाँ। अगर वीडियो समझ में, इस लेक्चर को समझ में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन समझ कर हम लोग ऑप्शन मार रहे हैं, ऐसा नहीं कि एक होगा इसका बी होगा इसका सी होगा, ऐसा नहीं कर रहे हैं। नंबर वन क्लासेस आपको क्लियर डाउट करता है, डाउट को क्या करता है, क्लियर कर देता है, ठीक है। सारी प्रकार के डाउट को क्लियर करता है, समझाते हुए हम लोग पढ़ पढ़ा रहे हैं आपको, ठीक है, ताकि आपको किसी प्रकार से दिक्कत परेशानी ना हो। इस वीडियो को और शेयर कीजिए ताकि हम इसको पार्ट टू भी लाएंगे, क्योंकि पार्ट अगर एक ही वीडियो में बनाएंगे तो बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा, ठीक है। एक ही अगर हम लोग कंटिन्यू पूरा पाँचों यूनिट के कर देंगे तो आप भी पढ़ने में बोर हो जाएगा, ठीक है, हमें, ठीक है, बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, इसलिए आपको दो पार्ट में बनाएंगे। तो इसको अच्छी रीति से शेयर कीजिए अपने दोस्तों के बीच में, ताकि हम इसको जल्दी से जल्दी पार्ट टू भी लाएंगे, ठीक है। उसमें हम लोग तीनों यूनिट क्या करेंगे, खत्म कर देंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ठीक है, the density of water become maximum at, कौन सा टेम्परेचर, टेम्परेचर में जो वाटर का डेंसिटी है, डेंसिटी को हिंदी में घनत्व कहते हैं। तो देखिए वाटर का क्या होता है, यहाँ से चलते हैं उसको मैक्सिमम होते हैं यहाँ, तो ये जो होता है फोर डिग्री टेम्परेचर के बाद वो उसका जो होता है ग्राफ गिरने लगता है, जो घनत्व होते हैं वो गिरने लगते हैं, ठीक है। तो ये जो फोर डिग्री टेम्परेचर ये वाला जो होता है ये मैक्सिमम टेम्परेचर है, ये मैक्सिमम टेम्परेचर है। कितना डिग्री जी, फोर डिग्री टेम्परेचर है। कितना डिग्री है, फोर डिग्री पर। उसके बाद इधर से क्या होता है, बढ़ता है, इधर से घटता है, तो मैक्सिमम डिग्री कहाँ तक जाता है, फोर डिग्री। ये देखिए ये जो क्वेश्चन है ना बच्चा पार्टी, ये आपको कई प्रकार की एग्जाम में पूछता है, कई प्रकार के एग्जाम में पूछता है। आप इसको गूगल कर लीजिएगा, कभी यूट्यूब में सर्च कर लीजिएगा, आपको पता चलता है। बहुत ही जेई का फॉर्म भरेंगे वहाँ भी क्वेश्चन आता है, जेई का भी तैयारी करवा दे रहे हैं अभी तुरंत, बाहर बच्चा बाह, ठीक है। अब देखो, temporary hardness of water is cause due to presence of dissolve of, सारा चीज होता है किसके चलते होता है, कैल्शियम बाइकार्बोनेट्स के कारण, मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट्स, कार्बोनेट्स मतलब हाइड्रोजन कार्बोनेट जो होता है, ठीक है, सी ए, ठीक है, C A H C O three जो होता है इसके कारण होता है, ठीक है। तो ये जो होता है टेम्पोररी हार्डनेस जो होता है, कैल्शियम बाइकार्बोनेट्स भी बोलते हैं या कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट्स बोलते हैं, मैग्नीशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट्स भी बोलते हैं। बात में आया क्या होता है, बाइकार्बोनेट्स के कारण कैल्शियम एंड बाई, कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट्स के कारण टेम्पोररी हार्डनेस होते हैं। उसकी दूसरी शब्द में हम लोग केमिकल भाषा में, ठीक है, क्या बोलते हैं, कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट्स या मैग्नीशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट्स भी बोलते हैं। बात समझ में आई? जी हाँ सर आई। चलिए तो इसके लिए तो समझ गए। Question number fourteen, the hardness that can not be remove by boiling is called. अच्छा वही क्वेश्चन फिर से दे दिया गया है।
Can be remove. देखिए बच्चा ऐसा क्वेश्चन नहीं, क्वेश्चन अलग है। ये क्वेश्चन पूछा गया है the hardness, the hardness that can be remove by boiling is called. ऐसा हार्डनेस बताइए जो बॉइलिंग से रिमूव हो जाता है तो उसको हम लोग कौन सा कहते हैं बच्चा पार्टी? टेम्पोररी हार्डनेस कहते हैं। उसको हम लोग क्या कहते हैं? टेम्पोररी हार्डनेस कहते हैं। फिर यूनिट नंबर थर्ड शुरू हो गया है। इस प्रकार क्वेश्चन आपको एग्जाम में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। Unit number one, unit number two से इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको आने वाले हैं। आप इसके लिए तैयारी कीजिएगा। इसी क्वेश्चन में से ट्रू फॉल्स दे देंगे, आपको मिलाने के लिए दे देंगे, फिल इन the blanks दे देंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दे देंगे। क्वेश्चन अलग अलग तरीकाओं का रहेगा, लेकिन कंटेंट यही रहेगा। चलिए अच्छे से अच्छे दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए ताकि इसको हम जल्दी से जल्दी उसको पार्ट टू भी ला देंगे। Thank you, video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।